Captain America Brave New World में हल्क का पुराना दुश्मन वापस आ रहा है, पर एक नए फॉर्म में। पर ये कैरेक्टर जिससे हेट करता है वही क्यों बन गया, और क्या इसकी Powers उसी के लेवल की है? Thaddeus Thunderbolt Ross Marvel Cinematic Universe के उन कैरेक्टर्स में से एक है जिन्हें हम फेज वन से देखते आए हैं। इसे नफरत है ब्रूस बैनर से, पर इसकी बेटी बेटी रॉस को प्यार है ब्रूस से। और आखिरी बार हम Thaddeus Ross से मिले थे फेज फोर की शुरुआत में, जहां वो नताशा रोमानॉफ को पकड़ने निकला था सुकोविया अकॉर्ड्स को वायलेट करने के लिए। Even Falcon the Winter Soldier के क्रेडिट सीक्वेंस में एक छोटा सा मेंशन है रॉस का। अब रॉस वापस आ रहा है, पर इस बार उसके पास प्रेसिडेंट की पावर के साथ साथ एक और पावर है। पर ये नई पावर रॉस को मिली कैसे? तो दोस्तों मैं हूं अमन सिन्हा और आज हम बात करने जा रहे हैं Red Hulk यानी कि थैडियस थंडरबोल्ट रॉस के बारे में, कि उसकी कहानी क्या है, उसे उसकी Powers कैसे मिली और वो कितना पावरफुल है। वीडियो शुरू करने से पहले लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। MCU में Thaddeus Ross उन कैरेक्टर्स में से एक है जिसके एक्शंस इनडायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल बने थैनोस के स्नैप के लिए। अगर रॉस एनहांस्ड बीइंग्स के Action को कंट्रोल करने के लिए सुकोविया अकॉर्ड्स को Avengers पर पुश ना करता तो Avengers डिवाइड नहीं होते और थैनोस के लिए स्टोन्स कलेक्ट करना इतना आसान नहीं होता जितना आसान ये काम हो गया। हालांकि स्नैप का असर रॉस पर भी हुआ, जिसकी वजह से वो पांच साल गायब रहा। पर रॉस की कहानी है क्या और वो Red Hulk बना कैसे? General Thaddeus E Thunderbolt Ross हमें सबसे पहले दिखा 1962 की द इनक्रेडिबल हल्क इशू वन में। पर इस कैरेक्टर की पूरी कहानी हमें Marvel Comics के अलग-अलग हिस्सों से पता चलती है। हल्क का ये दुश्मन पैदा हुआ था ऐसी फैमिली में जहां मिलिट्री सर्विस में जाने का ट्रेडिशन है। रॉस अपनी पूरी लाइफ में एक बार नहीं मरा बल्कि कई बार मरा है। पहले 10 साल की उम्र में जब एक एरियल शो में उसका एयरक्राफ्ट क्रैश कर जाता है, उसको प्लेन रैक से निकाला जाता है। कार्निवल में जो डॉक्टर प्रेजेंट थे उसने उसे मरा हुआ घोषित कर दिया, पर जब एम्बुलेंस में उसकी बॉडी ले जाई जा रही थी तभी उसकी आंख खुल गई। उसकी पीठ तीन जगह से टूट चुकी थी। डॉक्टर ने बोला कि अब वो कभी नहीं चलेगा, पर एक साल बॉडी कास्ट में बिताने के बाद वो चला। उस दिन से उसके मन में डॉक्टर्स को लेकर रिस्पेक्ट खत्म हो गई। रॉस का इंटरेस्ट मिलिट्री हिस्ट्री में था, इसलिए उसने मिलिट्री एकेडमी ज्वाइन करी और ग्रेजुएट होने के बाद अपने पहले कमांडर के अंडर काम करते हुए उन्हीं की बेटी से शादी की, जहां से रॉस की बेटी आई बेटी रॉस। वर्ल्ड वॉर टू के दौरान रॉस की रैंक बहुत तेजी से बढ़ी, जहां वो कई कॉम्बैट लीड करने लगा। उसकी लीडरशिप को देखते हुए उसका निकनेम पड़ा थंडरबोल्ट, क्योंकि वो बिजली की तरह अपने दुश्मनों पर कड़कता था। वॉर के बाद रॉस मेंबर बना रीड रिचर्ड्स की कंट्रोल टीम का। जब ब्रूस बैनर स्कूल में था तब उसके एक एक्सपेरिमेंट में ब्लास्ट हुआ जिसने ध्यान खींचा गवर्नमेंट का। रॉस ब्रूस की फैमिली से मिला और उसने उन्हें कहा कि मिलिट्री ब्रूस की पढ़ाई में इन्वेस्ट करेगी ताकि आगे जाके ब्रूस अपनी काबिलियत से देश की सेवा कर पाए। इस इंसिडेंट के कई सालों बाद ब्रूस एक न्यूक्लियर फिजिसिस्ट बना, जो कि लॉस एल्मोस में यूएस गवर्नमेंट के लिए गामा बॉम्ब पर काम कर रहा था। डॉक्टर्स को लेकर रॉस के मन में जो डिसरिस्पेक्ट थी वो कंटिन्यू हुई डॉक्टर ब्रूस बैनर के साथ। जब लॉस एल्मोस में गामा बॉम्ब की टेस्टिंग के दौरान उसने डॉक्टर बैनर को ग्राउंड जीरो पर देखा, वो जानता था कि इतने बड़े इंसिडेंट के लिए उसे ही जिम्मेदार ठहराया जाएगा। ब्रूस बैनर गामा रेडिएशन के एक्सपोजर से हल्क बना और रॉस निकल गया हल्क की खोज में, जहां हल्क उसके सामने आया और उसको एक हाथ में दूर करते हुए हल्क ने कहा कि मुझे अकेला छोड़ दो। उस दिन रॉस ने रॉ पावर विटनेस करी, ऐसी पावर जिसका कहीं ना कहीं उसे भी लालच था। और अमेरिका का भी तो यही तरीका था, सबसे ताकतवर कोई होना चाहिए तो वो तुम खुद। जितनी भी बार रॉस हल्क के पीछे गया, हल्क ने उसे दूर कर दिया, ये बोलते हुए कि मुझे अकेला छोड़ दो। तब रॉस ने वो किया जिसकी किसी को उम्मीद नहीं थी। उसने मोडॉक के साथ हाथ मिलाकर अबोमिनेशन को आजाद करवाया। वो जानता था कि ये देश के साथ गद्दारी होगी, पर देश को बचाने के लिए हल्क को खत्म करना जरूरी है। पर अबोमिनेशन हल्क का कुछ नहीं बिगाड़ पाया। हालांकि रॉस की बेटी इस मुसीबत के रास्ते में थी। इस इंसिडेंट के बाद रॉस की बेटी बेटी अपने पिता से पूछती है कि वो उसके साथ और उसके देश के साथ गद्दारी कैसे कर सकते हैं। रॉस जानता था कि वो गलत है, वो खुद का चेहरा तक नहीं देख पा रहा था। हालांकि रॉस पर ट्रीजन के चार्जेस नहीं लगे, पर उसने अपने आप को रिडीम किया जब जैक्स नाम के म्यूटेंट को रोकने के लिए और अपनी बेटी को बचाने के लिए रॉस ने खुद को सैक्रिफाइस किया और अपनी बेटी की बाहों में दम तोड़ दिया। पर जैसा कि मैंने बताया कि रॉस कई बार मरा है। रॉस की बॉडी सैमुअल स्टर्न यानी लीडर के हाथों में लगी, जिसने रॉस की बॉडी को प्लांट किया रिडीमर आर्मर में। रॉस का दिमाग काम कर रहा था, पर वो रिडीमर को कंट्रोल नहीं कर रहा था। रिडीमर को कंट्रोल कर रहा था हल्क को लेकर रॉस का हेट, जिसको लीडर एम करता है हल्क की तरफ। हल्क रिडीमर को हरा देता है, पर जहां रॉस को रिडीमर की पावर्स फील हुई, अब उसे वैसा कंट्रोल चाहिए था। रॉस वापस जिंदा हुआ और वो वापस अपनी बेटी से मिला। रॉस को जीवन में सब कुछ ठीक करने का एक और मौका मिला, पर तभी अबोमिनेशन ने रॉस की बेटी की जान ले ली। उसी दौरान हल्क को इल्यूमिनाटी ने स्पेस में भेज दिया और सिविल वॉर के इवेंट्स के बाद किसी ने Captain America को गोली मार दी। Captain America वो आदमी थे जिसे रॉस, उसके पिता, उसके दादा सबने सम्मान से देखा था। वो मर गए। रॉस के पास कुछ नहीं बचा था। तभी रॉस के पास आते हैं लीडर और मोडॉक, जो कि रॉस को मौका देते हैं सब कुछ ठीक करने का। रॉस जानता था कि उन पर भरोसा करना ठीक नहीं होगा, पर लीडर और मोडॉक जानते थे कि उन्हें रॉस के कौन से बटन दबाने हैं। उन्होंने रॉस की बेटी का नाम लिया, देश की रक्षा का नाम लिया। रॉस सब ठीक करना चाहता था। हालांकि जब हल्क स्पेस से वापस लौटा तो उसके वर्ल्ड ब्रेकर फॉर्म की तबाही रॉस ने सामने से देखी। हालांकि हल्क को रोकने के लिए जिस सैटेलाइट को फायर किया गया, जिसकी वजह से हल्क अपने ब्रूस बैनर फॉर्म में बदल गया, उस सैटेलाइट ने हल्क पर कुछ फायर नहीं किया था, बल्कि उसकी गामा एनर्जी को खींच लिया और उस एनर्जी को बाद में ट्रांसफर किया गया रॉस में, जिससे रॉस बना Red hulk. जो रॉ पावर रॉस ने हल्क में देखी थी, जो उसने रिडीमर आर्मर में फील करी थी, वो पावर अब पूरे कंट्रोल के साथ उसके पास थी। सबसे पहले उसने अबोमिनेशन को खत्म करके बेटी का बदला लिया, फिर उसने हल्क से टक्कर ली, पर वो हल्क से नहीं जीत पाया, जिसके बाद लीडर और मोडॉक उसे पुश करने लगे कि वो वापस टक्कर ले। तब उसने ब्रूस की मदद मांगी और ऐसा दिखाया कि जनरल रॉस मर चुका है। तब वो गया लीडर के पास, अपनी गामा एनर्जी को एब्जॉर्ब करने की Powers को उसने यूज किया लीडर पर और उसे वापस नॉर्मल इंसान में बदल दिया। उसी दौरान व्हाइट हाउस में जिस लाइफ मॉडल डिकॉय को लीडर ने बिठाया था उसे उसने तबाह कर दिया और व्हाइट हाउस की कमान संभाली अपने हाथों में और वापस चैलेंज किया अपने पुराने दुश्मन हल्क को। तो ये थी कहानी रॉस के Red hulk की। रॉस का Red hulk Bruce बैनर के हल्क जितना पावरफुल नहीं है, पर उसमें एक खासियत है कि उसका खुद पर कंट्रोल है। हालांकि इनके इनिशियल पावर लेवल सेम है, पर जहां हल्क अपने गुस्से के साथ स्ट्रांग होता चला जाता है, वहीं Red hulk अपने गुस्से के साथ हीट एमिट करता है, जिसकी वजह से अगर वो ज्यादा इंटेंस होगा तो कमजोर पड़ सकता है। पर उसके पास एक एडवांटेज है, वो अपनी मर्जी से Red hulk बनता है और अपनी मर्जी से वापस नॉर्मल होता है। इवन अगर उसको बेहोश भी कर दिया जाए उसके Red hulk फॉर्म में, तो भी वो वापस चेंज नहीं होता। जल्दी से डिस्क्रिप्शन की लिंक को क्लिक करके World War Hulk को अपने कलेक्शन में ऐड करें। अभी Red hulk का जबरदस्त Action हमें दिखेगा Captain America Brave New World में, जहां हमें देखना है कि एडमेंटियम की गामा रेडिएशन एब्जॉर्ब करने वाली प्रॉपर्टी को कैसे यूज किया जाएगा। प्लस क्या Captain America की शील्ड दोबारा बनाई जाएगी एडमेंटियम और वाइब्रेनियम को मिक्स करके, ताकि सैम विल्सन का Captain America Red hulk से निपट पाए। पिछले महीने industry insider my time to shine ने एक लिस्ट सामने रखी उन कैरेक्टर्स की जो Avengers डूम्सडे में हमें दिखने वाले हैं। यहाँ हल्क भी शामिल है। तो अब मुझे उम्मीद है कि अब जब Marvel Red hulk का गुस्सा हमें दिखाएगा तो हमारे नॉर्मल हल्क को भी पहले जैसे गुस्से में दिखाया जाए। तो दोस्तों ये थी वीडियो Red hulk के बारे में। Captain America Brave New World capitalise कर रहा है Marvel के पास्ट पर और जा रहा है कैरेक्टर्स के रूट्स की तरफ। अभी मैं एक्साइटेड हूँ ये देखने के लिए कि सैम विल्सन का Captain America कैसे निपटेगा इतने बड़े थ्रेट से। पर फिर भी अगर मुझसे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपके इसको नया फैक्ट है इस वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज हमें कमेंट पर जरूर बताएं या हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें। हम हर जगह हैं। तो दोस्तों अगर आप हल्क को Iron Man, Doctor Strange, Fantastic Four और ब्लैक बोल्ट की बैंड बजाते हुए देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी World War Hulk comic series recommend करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.